Good evening to all. Good evening Sangeeta ji. तो चलिए लास्ट लेक्चर में हम साइंस और टेक में बात कर रहे थे न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को। तो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी के बेसिक्स की बात की थी और कल इसीलिए आपको पहला लेक्चर मैंने कहा था देखने के लिए ताकि आगे हम स्टार्ट कर सके तो आपको वो रिमाइंड रहे। तो लास्ट जो लेक्चर था, हालांकि वो न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का पहला ही लेक्चर था और उसमें हमने लास्ट टॉपिक देखा था यूरेनियम संवर्धन का। तो चलिए आगे शुरू करते हैं। यूरेनियम संवर्धन। तो यूरेनियम संवर्धन क्या होता है इसके बारे में हमने बेसिक बात कर ली थी। तो एक्चुअल में जब हम परिभाषा इसकी देते हैं तो कहते हैं कि जब हम यूरेनियम को, ठीक है, ऐसे यूरेनियम को जो कि प्राकृतिक रूप से फिजाइल होता है पर उसकी जो मात्रा है वो कम मिलती है, ठीक है, जैसे बानवे यूरेनियम दो सौ अड़तीस है, ठीक है, ये नॉन फिजाइल है जो कि रेडियो एक्टिव नहीं है। अब हम इसको अगर कन्वर्ट कर देते हैं फिजाइल यूरेनियम में, जो कि है बानवे यूरेनियम दो सौ पैंतीस, तो ये जो प्रक्रिया है ये कहलाती है यूरेनियम एनरिचमेंट, ठीक है। तो इतनी हमने लास्ट बात की थी और आपको मैंने बताया था कि जो यूरेनियम खनिज है तो इसका जो अयस्क होता है वो होता है पिच ब्लेंड और यूरेनाइट। इतनी बात हमने यहाँ पे कर ली थी, ठीक है। तो जो प्रकृति में मिलता है वो निन्यानवे पॉइंट पाँच परसेंट या निन्यानवे पॉइंट तीन परसेंट हम कहें वो अविखंडनीय होता है, प्राकृतिक रूप से वो विखंडित नहीं होता। और जो विखंडित होता है जिसका यूज़ हो सकता है परमाणु ऊर्जा में, वो केवल आपको 0.5 टू 0.7 परसेंट ही प्रकृति में मिलता है। तो इतना कम मिलने के कारण इसका हम ज़्यादा ना तो खनन कर पाते हैं ना यूज़ कर पाते हैं, इसलिए एनरिचमेंट की प्रक्रिया को अपनाया जाता है। तो मैंने आपसे लास्ट वीडियो में क्वेश्चन भी पूछा था कि क्या एनरिचमेंट करना सही है या गलत है, ठीक है। तो इस सवाल को आज हम देख लेंगे, हो सकता है ऐसा सवाल मेंस में पूछ लिया जाए। नमस्ते राहुल जी।
तो देखिए आगे हम बात करते हैं, परिभाषा आप लिख देंगे बानवे यूरेनियम दो सौ अड़तीस को, जो कि प्रकृति में लगभग निन्यानवे प्रतिशत मिलता है, अविखंडनीय नॉन फिजाइल प्रकृति का होता है, को बानवे यूरेनियम दो सौ पैंतीस में बदलना ही यूरेनियम एनरिचमेंट कहलाता है। ठीक है, ताकि इसका उपयोग कर सके। अब ये जो एनरिचमेंट है ये थ्री टाइप का होता है। तो हमारा जो सवाल है कि एनरिचमेंट करना गलत है या सही है, वो इसमें ही छुपा हुआ है। तो देखिए पहला टाइप है इसमें एस ई यू। ठीक है, ई यू का मतलब रहेगा एनरिचमेंट से, ठीक है, slightly enriched uranium, slightly enriched uranium. दूसरा प्रकार होगा एल ई यू। नमस्ते संजय जी, इसका मतलब होगा आपका लो, ठीक है, न्यून, स्लाइटली मतलब बहुत ही कम, उससे थोड़ा सा ज़्यादा अगर एनरिच्ड हो रहा है तो वो लो कैटेगरी में आ रहा है, एनरिच्ड संवर्धित यूरेनियम। और इससे भी ज़्यादा अगर मात्रा में यूरेनियम को एनरिच्ड किया जाता है तब वो प्रक्रिया कहलाती है यहाँ पे H E U, highly enriched uranium. ठीक है, अब इन तीनों में अंतर क्या है और किस तरह से ये काम करते हैं, तो सामान्य भाषा में जो शब्दों से मतलब समझ में आ रहा है कि स्लाइटली का मतलब एकदम कम, कितना कम। तो यहाँ पर देखिए, तो जो प्रा ये यूरेनियम प्राकृतिक रूप से 0.7 हमें मिल रहा है या 0.5 हमें मिल रहा है, तो इसकी मात्रा को जब बढ़ाकर 0.5 या 0.7 से हम इसको ले आए लगभग तीन प्रतिशत तक, तब ये कहलाएगा आपका स्लाइटली एनरिच्ड यूरेनियम। लो के अंदर यहाँ पर हम थोड़ी सी मात्रा को और बढ़ा देंगे और इसकी मात्रा को तीन प्रतिशत से आगे बढ़ाकर बीस प्रतिशत तक ले जा सकते हैं, तब आपकी ये प्रक्रिया कहलाएगी लो एनरिच्ड यूरेनियम। और हाईली एनरिच्ड यूरेनियम में आप इसकी मात्रा काफ़ी ज़्यादा बढ़ाते हैं और इसे बीस से ऊपर नब्बे प्रतिशत तक ले जाते हैं। ठीक है, तो मतलब एक बात तो क्लियर है कि यूरेनियम दो सौ अड़तीस से यूरेनियम दो सौ पैंतीस में जो कन्वर्जन है वो मैक्सिमम नाइन्टी परसेंट तक यहाँ पे किया जा सकता है। ठीक है, पहली बात। दूसरी बात ये कि हर स्टेप में, जैसे स्लाइटली की बात करें, लो स्टेप में बात करें या हाईली एनरिच्ड यूरेनियम की स्टेप में बात करें, तो इन तीनों स्टेप में जो यूरेनियम एनरिच्ड हुआ है उसका यूज़ क्या है। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए जब हम इसको तीन प्रतिशत तक संवर्धित कर देते हैं तब ये आपका शांति के कार्यों में यूज़ आता है। जैसे न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी में हम पढ़ते हैं तो यहाँ पे जो न्यूक्लियर एग्रीकल्चर है, नाभिकीय कृषि है, जिसमें विभिन्न समस्थानिकों का प्रयोग किया जाएगा, आगे हम डिटेल में इसमें बात करेंगे, ठीक है। फूड प्रिजर्वेशन है, खाद्य परिरक्षण है, उसमें जिन जिन रेडियो एक्टिव तत्वों का प्रयोग किया जाएगा इसके बारे में भी आगे आगे बात करेंगे, ठीक है। और आपका जो वेस्ट मैनेजमेंट है, अपशिष्ट प्रबंधन है, वहाँ भी स्लाइटली एनरिच्ड यूरेनियम आपका काम आ जाता है। नमस्ते बिंदिया जी, नमस्ते रविकांत जी। रविकांत जी पूछ रहे हैं अब तैयारी शुरू कर सकता हूँ का? अब तो देखिए तभी कर सकते हैं जब आपका बेसिक क्लियर हो, अदरवाइज़ तो कोई फ़ायदा नहीं है। लो एनरिच्ड यूरेनियम की बात करें तो इसका कहाँ कहाँ यूज़ किया जा सकता है? तो देखिए इसका यूज़ किया जा सकता है जो हमारे ऊर्जा रिएक्टर होते हैं, ठीक है, जैसे रावत भाटा में है, कलपक्कम में है, ठीक है, तारापुर में है। तो ऊर्जा रिएक्टर में हमें लो एनरिच्ड यूरेनियम चाहिए। तो एक बात और यहाँ से निकलती है कि जितने भी भारत के ये परमाणु बिजली घर हैं तो यहाँ पर जो यूरेनियम की कैपेसिटी होती है एनरिच्ड वो तीन प्रतिशत से ज़्यादा और बीस प्रतिशत तक यहाँ पर होती है। इस रेंज में यूरेनियम प्रयोग किया जाता है सारे के सारे परमाणु बिजली घरों में, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे ध्यान रखनी है। फिर इसके हम बात करें यहाँ पे हाईली एनरिच्ड यूरेनियम की, तो इसका प्रयोग देखिए कहाँ किया जा सकता है। तो यहाँ पर जब नब्बे प्रतिशत तक हम इसको एनरिच्ड कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, तो इसका एक ही मतलब निकलता है कि हमें यूरेनियम की ज़्यादा से ज़्यादा क्षमता का प्रयोग करना है। देखिए जितनी ज़्यादा एनरिचमेंट होती जाएगी उतनी ज़्यादा क्षमता से हम उसको प्रयोग कर पाएंगे, और जब हम उसको फुल पोटेंसी के साथ यूज़ करना चाहते हैं तो इसका एक ही मतलब है कि हम इससे विनाशात्मक हथियार बनाना चाहते हैं, क्योंकि इतनी बड़ी एनरिच्ड कैपेसिटी को कंट्रोल करना ऊर्जा घरों में तो नहीं हो सकता है, ठीक है। तो जब भी आपको ये थर्ड स्टेज पे एनरिचमेंट कहीं पे दिखाई दे तो इसका मतलब है कि वहाँ पर इससे एटम बम या हाइड्रोजन बम बनाया जा रहा है, ठीक है, इसको ध्यान रखिएगा। हालांकि इसका शांतिपूर्वक उपयोग न्यूक्लियर मेडिसिन के अंदर ज़रूर होता है, जब कैंसर सेल्स बढ़ जाती हैं और इस तरह की जब बीमारियां अपने क्लाइमेक्स पे चली जाती हैं तब भी इनका यूज़ हो सकता है, पर ज़्यादातर इसका यूज़ माना जाता है कि ये विनाशात्मक यूज़ के लिए किया जा रहा है। तब आप अब ओवरऑल इस चीज़ का आंसर लिख सकते हैं कि क्या यूरेनियम एनरिचमेंट करना सही है या गलत है। तो जो ईरान का केस है इंटरनेशनल रिलेशन में कि ईरान यूरेनियम संवर्धन कर रहा है तो उस पर प्रतिबंध लगाए जा रहे हैं यहाँ पे, तो ऐसा क्यों किया जा रहा है, ठीक है, तो कि वहाँ पे जो एनरिचमेंट हो रहा है वो इस लेवल पे हो रहा है। हाईली एनरिच्ड यूरेनियम वहाँ पे बनाया जा रहा है जिसका एक ही यूज़ हो सकता है, ठीक है। तो क्या कोई देश यूरेनियम एनरिचमेंट जब करता है तो चलिए हाईली को तो हम बैन कर देते हैं कि आप इसको नहीं करेंगे क्योंकि इसका एक ही यूज़ है और इसके लिए कई संधियां हो सक हो रखी हैं, सीटीबीटी हो रखी है, ठीक है, एनपीटी हो रखी है, तो ये तो हम नहीं करेंगे। तो क्या हम एसईयू या एलईयू की प्रक्रिया को अपना सकते हैं? क्या यहाँ पे हम एनरिचमेंट कर सकते हैं? तो बिल्कुल यहाँ पे हम एनरिचमेंट कर सकते हैं, ठीक है, और भारत करता भी है। और भारत ने इसके लिए आपको पता हो तो एलईयू टेक्नोलॉजी के लिए, ध्यान रखिएगा एलईयू की बात कर रहे हैं, इसके लिए विभिन्न देशों से परमाणु समझौते किए हैं जो आपने पढ़े होंगे, जिन्हें कहा जाता है असैन्य नाभिकीय उपयोग समझौता, ठीक है। तो यहाँ पे कौन कौन से देश हैं, तो ये फ़िलहाल पिछले दशक में काफ़ी चर्चा में रहे क्योंकि भारत ने यहाँ पे काफ़ी देशों के साथ समझौता किया है। अभी समझौते देखिए दो तरीके के लिए किए हैं। यहाँ पे पहला समझौता किया है कि भारत को यूरेनियम मिल जाए, क्योंकि आपको पता है कि भारत में जो यूरेनियम है, एक तो वो आपको झारखंड में जादूगोड़ा की खान में मिलेगा, ठीक है, और हम इसको राजस्थान की बात करेंगे तो हमें उदयपुर के क्षेत्र में थोड़ा बहुत बेरिलियम खनिज मिलता है, तो वहाँ से मिलता है, पर वो उपयोग करने लायक नहीं है, ठीक है। तो राज, इंडिया की ओवरऑल बात करें तो यहाँ पे यूरेनियम इतना मिलता नहीं है। हाँ, थोरियम और ये ज़्यादा मिलता है केरल की मोनोजाइट रेत में, ठीक है, वहाँ पे ज़रूर मिलता है, पर यूरेनियम नहीं मिलता प्रॉपर, तो इसलिए हमें यूरेनियम चाहिए। यूरेनियम इसलिए चाहिए क्योंकि हम चाहते हैं, क्योंकि हमारी जो एनर्जी है वो ज़्यादातर नॉन रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स पर आधारित है। कोयले से हम सबसे ज़्यादा ऊर्जा प्राप्त करते हैं, तो भविष्य में कोयला ख़त्म हो जाएगा, हमें शिफ्ट होना पड़ेगा, ठीक है ना, रिन्यूएबल एनर्जी सोर्स की तरफ। तो वहाँ पे भी काम चल रहा है, हम सोलर और विंड एनर्जी की तरफ जा रहे हैं, और हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा प्रदूषण कम फैले, एनर्जी एफिशिएंट हो जाएं, तो यूरेनियम वाले जो ऊर्जा रिएक्टर हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा बनाए जाएं, ठीक है। जैसे फ्रांस में बहुत ज़्यादा हैं ये रिएक्टर विश्व में अगर हम देखें तो। तो यूरेनियम के लिए हमने समझौता यहाँ पे किया है कजाकिस्तान से, मंगोलिया से, नामीबिया से।
अर्जेंटीना से। सोमराज जी आप ग्रुप में ऐड हो जाइए, जो वीडियो चल रहा है उसके डिस्क्रिप्शन लिंक में टेलीग्राम ग्रुप का लिंक है, तो वहाँ पे आपको मैं बता दूंगा पूरी गाइड। अर्जेंटीना के अलावा यहाँ पे रूस, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, तो यहाँ से तो हम यूरेनियम लेंगे। दूसरी बात, हमें एनरिचमेंट प्रोसेस भी पता होनी चाहिए। तो एनरिचमेंट प्रोसेस के लिए हमने फिर समझौता किया है यहाँ पे, जिनसे हम एल ई यू टेक्निक लेंगे, सिर्फ एल ई यू, ठीक है, यूएसए से, फ्रांस से, जर्मनी से, ब्रिटेन, कनाडा, ठीक है। तो दो चार देशों के नाम जरूर याद रख लीजिएगा। पर ये बात देखिएगा कि जिससे भी हमने एनरिचमेंट समझौता किया है वो सारे के सारे यहाँ पे विकसित देश हैं, और जिनसे हमने यूरेनियम का समझौता किया है ये यहाँ पर आप रूस ऑस्ट्रेलिया को छोड़ दें तो बाकी सभी देश यहाँ पे विकसित नहीं हैं, ठीक है ना। तो वहाँ पे संसाधन है तो संसाधनों को मंगा रहे हैं, और जहाँ से टेक्निक है वहाँ से टेक्निक को मंगा रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान रखिएगा, पहले पहले अक्षर से इनकी ट्रिक बना लीजिएगा। यूरेनियम के लिए यहाँ पे बना सकते हैं कमना, ठीक है, कमना रुआ, और यहाँ पे भी कुछ इस तरह से बना सकते हैं। तो ये ट्रिक बना के याद कर लीजिएगा। चलिए, तो ये बात हो गई यूरेनियम एनरिचमेंट पे। क्वेश्चन यहाँ पे आ सकता है, अच्छा क्वेश्चन आ सकता है, तो इसको ध्यान रखिएगा। तो अगला सवाल ये आता है कि क्या जो परमाणु बम है तो वो केवल एनरिचमेंट के द्वारा ही बनाया जा सकता है या और कोई टेक्निक भी है? क्योंकि अभी हमने जब परमाणु बम को समझा तो हमने इसमें ये देखा कि हम हाईली एनरिच्ड यूरेनियम का यूज़ करते हैं। तो क्या यही एकमात्र तरीका है या इसके अलावा कोई और तरीका भी है? तो बिल्कुल इसके अलावा एक और तरीका है, और उस तरीके को यहाँ पे कहा जाता है रीप्रोसेसिंग टेक्निक, ठीक है, जिसे हम कहते हैं पुनर्संस्करण, hindi में पुनर्संस्करण तकनीक। तो अब ये पुनर्संस्करण तकनीक क्या होती है? तो देखिए इसमें क्या होता है कि जो अपशिष्ट ईंधन होता है यूरेनियम का, जैसे हम चलो बात कर लेते हैं कि यूरेनियम 235 और 238 का जो भी एनरिचमेंट करके रिएक्टर के अंदर यूज़ करके जो अपशिष्ट ईंधन बचा उसमें यूरेनियम 235 भी होता है और यूरेनियम 238 भी होता है। इस पर जब न्यूट्रॉन की बौछार कराई जाएगी तब प्लूटोनियम दो सौ उनतालीस बन जाता है। ठीक है, ये तो है आपका अपशिष्ट ईंधन। तो इस प्लूटोनियम 245 का यूज़ करके आप यहाँ पे परमाणु बम बना सकते हो और इंडिया ने इसी टेक्निक का प्रयोग करके परमाणु बमों को विकसित किया है। तो इसे आप भारत की तकनीक भी कह सकते हो। ठीक है, तो प्लूटोनियम दो सौ उनतालीस से भी यहाँ पे परमाणु बम बनता है और इसके द्वारा जो परमाणु बम बनाए जाते हैं उनकी क्षमता यूरेनियम से अधिक होती है। चलिए, तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा, रिप्रोसेसिंग टेक्निक अलग है, एनरिचमेंट टेक्निक अलग है और परमाणु बम बनाने के लिए इन दोनों टेक्निक का यूज़ आप कर सकते हो। तो ओवरऑल हमें यहाँ पर एक बात समझ में आई कि हम जब यूरेनियम, प्लूटोनियम और इसी तरह के अन्य जो पदार्थ हैं जैसे थोरियम, इनका जब अध्ययन करते हैं, ठीक है, तो इनके अध्ययन के दौरान इनका जो यूज़ है वो अलग-अलग तरीके से यहाँ पे किया जाता है। ठीक है, तो इनके यूज़ के आधार पर यूरेनियम, प्लूटोनियम, थोरियम, इनके उपयोग के आधार पर इनको दो वर्गों में यहाँ पे बांटा जाता है। पहला कहा जाता है यहाँ पे फर्टाइल मटेरियल या उर्वरक पदार्थ और दूसरे इनको कैटेगरी में रखा जाता है फिजाइल मटेरियल। अब ये फर्टाइल और फिजाइल मटेरियल में इनको किस तरह से बांटते हैं, तो देखो यहाँ पर अभी हमने दो तीन टेक्निक सीखी, उसमें मैंने आपको ओवरऑल पिछले लेक्चर में यही बताया था कि चाहे यूरेनियम का प्रयोग करके ऊर्जा को बनाना हो, ठीक है, तो हम क्या करते हैं उस पर न्यूट्रॉन की बरसात कराते हैं ताकि न्यूट्रॉन उसके नाभिक को तोड़ता है और वो यहाँ पे दो नाभिकों में टूट जाता है और एनर्जी रिलीज होती है उस प्रोसेस में। तो यहाँ पर जो पदार्थ न्यूट्रॉनों से इजीली क्रिया कर लेते हैं।
तो वो कहलाते हैं फिजाइल मटेरियल। ठीक है, फिजाइल मटेरियल का एग्जाम्पल आपका होगा बानवे यूरेनियम दो सौ पैंतीस और चौरानवे प्लूटोनियम दो सौ उनतालीस। तो ये तो हैं विखंडनीय पदार्थ के एग्जाम्पल। ठीक है, अब बात कर लेते हैं यहाँ पे फर्टाइल क्या होते हैं, कि ऐसे पदार्थ जो न्यूट्रॉन से यहाँ पे क्रिया नहीं करते, ठीक है, इजीली क्रिया नहीं करते, और इनको अगर न्यूट्रॉनों से क्रिया करवानी हो तो क्या करना पड़ता है, न्यूट्रॉन की जो स्पीड है उसको बहुत ज़्यादा बढ़ाना पड़ता है ताकि इसकी टक्कर हो इन पदार्थों पर और ये अगले पदार्थ में रूपांतरित हो जाए जो कि विखंडनीय पदार्थ की श्रेणी में आए। इस चीज़ को समझिए कि ये जनरली तो यहाँ पे न्यूट्रॉन से क्रिया नहीं करते, पर न्यूट्रॉन की अगर टक्कर इसमें बहुत ज़्यादा तेज करवाई जाए तो ये अगले पदार्थ में, नेक्स्ट पदार्थ में रूपांतरित हो जाते हैं जो कि विखंडनीयता की श्रेणी में आ जाता है। अब वो न्यूट्रॉनों से इजीली रिएक्ट कर पाएंगे, तो ये कहलाते हैं आपके फर्टाइल मटेरियल। ठीक है, अब यहाँ पे भारत के पास जो फर्टाइल मटेरियल है वो है थोरियम। ठीक है, और दुनिया का सबसे बड़ा भंडार है हमारे पास थोरियम का, पर ये यूज़फुल नहीं है। क्यों? क्योंकि ये फर्टाइल है, फिजाइल नहीं है। अब इसे फर्टाइल से फिजाइल में कन्वर्ट किया जाएगा और उसके लिए रिसर्च लगेगी, रिएक्टर लगेंगे तो जाके ये कन्वर्ट होगा। अगर हम थोरियम को यूज़ लेना सीख जाएं तो हमें किसी भी परमाणु समझौते की ज़रूरत नहीं है। हमारे जो दक्षिण भारत में केरल की जो रेत है वहाँ पे मिलता है ये थोरियम, ठीक है, मोनोजाइटिस में बहुत बड़ा भंडार है भारत के पास, पर इसको यूज़ नहीं कर पाते। तो ये देखिए, संसाधन होने के बावजूद हम इसको यूज़ नहीं कर पा रहे। और इसी तरह की हालत इन देशों की है, कजाकिस्तान, मंगोलिया, नामीबिया, अर्जेंटीना, इनके पास यूरेनियम तो बहुत है पर इसको वो यूज़ नहीं करना नहीं जानते। ठीक है, तो संसाधन होना ही कभी भी विकास का प्रतीक नहीं होता, संसाधन को यूज़ में लेना हमेशा विकास का प्रतीक होता है। और आपको पूरे विश्व में पैटर्न इस तरह से मिलेगा जहाँ संसाधन ज़्यादा हैं वो विकसित नहीं हो पाए हैं। जैसे अफ्रीका देखो, अफ्रीका संसाधनों से भरा हुआ है पर अफ्रीका का विकास नहीं हुआ। ठीक है, संसाधन को प्रयोग करने के लिए टेक्नोलॉजी का होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। चलिए, तो इस चीज़ को यहाँ पे ध्यान रखिएगा। तो अब हम नेक्स्ट बात करते हैं, और नेक्स्ट बात हम करेंगे हमारे यहाँ पे जो रिएक्टर हैं, जो अभी मैंने आपको बात की थी पिछले लेक्चर में, मैंने आपको उसकी संरचना भी बताई थी। तो अब उनके बारे में हम पढ़ेंगे कि जो भारत के पास रिएक्टर हैं वो कितने प्रकार के हैं और वहाँ से आपको क्या-क्या क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। रिएक्टर।
ठीक है, तो सामान्य भाषा में रिएक्टर का मतलब क्या होता है? रिएक्टर का मतलब वहाँ जहाँ पे हमने ईंधन को डाला और उससे पानी को गर्म किया, ठीक है, पानी को गर्म करके हमने ऊर्जा उत्पादित की, रिएक्टर होता है। ठीक है, अब ये जो रिएक्टर है ये या तो नाभिकीय विखंडन पे काम करेंगे, जो कि फ़िलहाल विश्व में यही टेक्नोलॉजी है, नाभिकीय विखंडन। परमाणु ऊर्जा को शांतिपूर्वक उपयोग लेने की हमारे पास विखंडन ही टेक्निक है। जो मैंने आपको दूसरी टेक्निक बताई थी यहाँ पे नाभिकीय संलयन, उस पर तो अभी रिसर्च चल रही है। ये सूर्य की प्रक्रिया है, सूर्य में लगातार यहाँ पे नाभिकीय संलयन हो रहा है, परंतु एनर्जी इतनी ज़्यादा निकलती है कि कंट्रोल नहीं कर सकते। ठीक है, तो संलयन को हम रिसर्च मोड पे हैं और रिएक्टर बनाने की कोशिश कर रहे हैं, और वर्ल्ड में एक प्रोजेक्ट चल रहा है I T E R, ठीक है, इंटरनेशनल थर्मोन्यूक्लियर एनर्जी रिएक्टर 2006 में शुरू हुआ था। इस समय विश्व का ऊर्जा के संबंध में सबसे महत्वपूर्ण प्रयोग है, भारत इसमें भागीदार है, फ्रांस में चल रहा है। और कोशिश क्या की जा रही है कि ये जो प्रोटॉन हैं इनको आपस में मिला दें, संलयन करा दें और एनर्जी को जो उत्पन्न करेंगे उसे कंट्रोल कर लें। ठीक है, क्योंकि कंट्रोल नहीं हो पा रही है। और इसका जो प्रयोग है वो एटम बम में होता है। ठीक है, या फिर हम देखते हैं कि जो सूर्य है वहाँ पे नेचुरल रूप से ये प्रोसेस चल रहा है। सूर्य में ही क्या, जितने भी ब्रह्मांड में जितने भी तारे हैं ना, सब में नाभिकीय संलयन ही चल रहा है। तो इतना ज़बरदस्त प्रोसेस है पर कंट्रोल नहीं किया जा रहा, इसलिए विकास की अवस्थाओं में। तो विखंडन वाले रिएक्टर हमारे पास हैं। ठीक है, विखंडन वाले रिएक्टर जिसमें हम किसी नाभिक को तोड़कर एनर्जी प्राप्त करते हैं। तो इस संबंध में हमारे पास बहुत सारे रिएक्टर हैं। अब नाभिकीय विखंडन से संबंधित जो भी हमारे पास रिएक्टर हैं उनकी भी एक विकास की श्रृंखला रही है। ठीक है, और उस विकास की श्रृंखला में से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो हम बात करेंगे विखंडन रिएक्टर की। तो आज आप अगर पहला लेक्चर समझ के इसको देख रहे हो तो इससे पहले वाला लेक्चर देखिएगा ताकि चीज़ें कंसेप्ट क्लियर हो जाए। बेसिक हम पिछले लेक्चर में डिस्कस इसका कर चुके हैं। ठीक है, या इसे कहे जाते हैं परमाणु भट्टी।
चलिए तो पहले देखिए इनके कितने प्रकार हैं। इसमें एक आप प्रकार पढ़ोगे बी डब्ल्यू आर, दूसरा प्रकार पढ़ोगे पी एच डब्ल्यू आर, तीसरा प्रकार पढ़ोगे एल डब्ल्यू आर, फिर एफ बी आर। अभी इनको क्लियर करेंगे एक एक शब्द को। और अगला है यहाँ पे ए एच डब्ल्यू आर। देखिए बी डब्ल्यू आर, अभी बी डब्ल्यू आर क्या होता है, नाम है इसका boiling water reactor. Boiling water reactor. तो रिएक्टर की जो सामान्य संरचना मैंने आपको पिछले लेक्चर में करवाई थी, तो उसमें मैंने आपको यही बताया था कि जब भी हम परमाणु भट्टी का प्रयोग करेंगे तो उसमें हम क्या करेंगे, एक वापस आपको मैं परिचय दे दूं अगर आप भूल गए हो तो। इस तरह से होता है रिएक्टर की संरचना, ठीक है। इसके अंदर क्या होता है, एक चैम्बर होता है, चैम्बर में आप यूरेनियम को डालते हैं, ठीक है, और इस यूरेनियम के अंदर फिर हम क्या करवाते हैं, न्यूट्रॉन की बरसात, जिससे नाभिकीय विखंडन होता है। और इस यूरेनियम में जो आगे एनर्जी निकलेगी, आगे इसको कंट्रोल करने के लिए मंदक और नियंत्रक छड़ें लगाई जाती हैं। पूरी प्रोसेस में जो ये गर्म होगा भट्टी, इसको कंट्रोल करने के लिए यहाँ डी टू ओ को या भारी जल को मंदक के रूप में भरा जाता है। उसके बाद ओवरऑल यहाँ पर पानी को गर्म किया जाता है इस गर्मी से, और इस पानी को गर्म करके भाप बनाई जाती है, और भाप से क्या होता है, टरबाइन घुमाया जाता है, और यहाँ पर इस तरह से यांत्रिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में बदल जाती है। जनरल साइंस ये हमने पिछले लेक्चर में बहुत डिटेल से देखा था एक एक चीज़ को इसकी। तो ओवरऑल यहाँ पे हो क्या रहा था कि हम पानी को गर्म करके एनर्जी का उत्पादन कर रहे थे। तो ये सबसे बेसिक टेक्निक है और यही हो रहा है यहाँ पे बॉइलिंग वाटर रिएक्टर में, ठीक है। तो ये टेक्निक अमेरिका में विकसित हुई, यूएसए की टेक्निक है ये।
ठीक है, फ्यूल के रूप में यूरेनियम को डालेंगे, डाल के पानी गर्म करेंगे और बिजली बना देंगे। तो इस तरह से ये रिएक्टर काम करेगा। तो हमारे जो रिएक्टर हैं, तारापुर का रिएक्टर, अप्सरा रिएक्टर, इनकी बात हम जिस पिछले लेक्चर में कर चुके हैं, तो ये बॉइलिंग वाटर रिएक्टर में ही काम करते हैं। ठीक है, पर इसमें देखिए एक प्रॉब्लम हो गई थी। आपको पता है कि जापान में सुनामी आई थी और सुनामी के कारण क्या हुआ था कि वहाँ पे समुद्र के पास परमाणु बिजली घर बना हुआ था और परमाणु बिजली घर बना होने के कारण उसका नुकसान हो गया था और वहाँ पर समस्या आ गई थी, ठीक है, न्यूक्लियर रेडिएशन की। अब इसमें क्या होता है कि ये जो बी डब्ल्यू आर है इसमें सबसे ज़्यादा रेडिएशन फैल सकता है, तुरंत फैल सकता है, इसलिए इस रिएक्टर को इतना सेफ नहीं माना जाता। ठीक है, चलिए, हालांकि न्यूक्लियर एक्सीडेंट जितने भी हुए उन पे एक अलग आपको लास्ट में मैं बता दूंगा। तो अभी दूसरी बात करते हैं यहाँ पे प्रेशराइज्ड वाटर रिएक्टर। अब देखिए ये क्या होता है, P H W R, pressurised heavy water reactor, Hindi में कहेंगे दाबित भारी जल रिएक्टर। अब इसके अंदर देखिए क्या होगा कि इस प्रकार के जो रिएक्टर होंगे उसमें ईंधन के रूप में यूरेनियम, ठीक है, सेम मंदक के रूप में भारी जल का प्रयोग किया जाता है। और इस प्रकार का जो रिएक्टर है वो हमारे राजस्थान में लगा हुआ है, रावत भाटा में। ठीक है, जब यहाँ पे भारी जल का प्रयोग किया जाए तो इन दोनों में फ़र्क क्या हुआ, बॉइलिंग वाटर रिएक्टर और डी टू ओ वाले रिएक्टर में? इसमें सामान्य पानी का प्रयोग किया जा रहा था एच टू ओ का, और इसमें भारी जल का प्रयोग किया जा रहा है डी टू ओ का। ठीक है, तो ये इसमें मुख्य फ़र्क है। ठीक है, इसमें ध्यान रखिएगा। अब ये जो फ़र्क है इससे क्या होता है कि जो डी टू ओ होता है, भारी जल इसको इसलिए कहते हैं क्योंकि इसका जो भार है वो ज़्यादा होता है, इसमें नाभिकीय वजन ज़्यादा होता है। ठीक है, चलिए अगली बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले।